नमस्कार स्वागत है आपका दरनेटीजन न्यूज में मैं हूँ आपके साथ पूजा आए रुख करते हैं आज की खास खबरों की और इंदोर के विजयनगर थाना शेत्र में गैरित संचालक को शेत्र के ही बदमाशों ने लूट पार्ट की घटना के बाद धारदार हतियारों से हमला कर गंभी रूप से घायल कर दिया फिलहाल घायल का इलाज अमवाई में अस्पिताल में जारी है इंदोर के विजयनगर थाना शेत्र स्थित सिटी समरद्य नगर में रहने बाले रोहित नामक युवक ओ शेत्र के बदमाशों ने लूट पार्ट कर धारदार हतियारों से हमला कर घायल कर दिया गटना में बताया जा रहा है कि घायल रोहित के बड़े भाई रमेश के साथ ही गैरिज पर काम करता है और बड़े भाई रमेश ने दोपहर को दस हजार गैरिज का सामान खरीदने के लिए थे दोपहर को घायल युवक्स सामान खरीदने गया तो बदमाशों ने रोहित को घेड लिया और दस हजार नगत सोने की चैन छीन कर हमला करने के बाद फरार हो गया बड़े भाई को सूचना मिलने पर मौके पर पहुंचे और उपचार के लिए अमवाय ऑस्पिटल ले आया जहां घायल का इलाज जारी है बाहर रमेश द्वारा बताया गया कि शेतर में ही रहने वाले पपू आकाश गोपी नहीं हमला किया है फिलाल पूरे लुटपार्ट की सूचना पुलिस को दे दी गई है पुलिस भी पूरे मामले में बदमाश्यों की तलाश में चुट गई है जाल, आज मैं पितमबुर में ठाश, मेरे गरीज़ पर कुछ काम था तो मेरे छोटे आले भाई को 10,000 रुपए दिये थे कि ये समान ग्रीज़ पर लेकर पतक देना जाल, पूरे मेरे बाई को आने में लेट हो गया हूँ तो मैंने मेरा भाई को फोन करा तो बोलता कि बस पांच मिनिट में आ डिया हूं पांच मिनिट के बाद मैं मुझे मालूम पड़ा सर कि मेरा भाई को चाकू लगे हैं मैं तुरंत महां पर मौके पर पुचा तो मुझे महां पर मालूम पड़ा कि आका जमा जम और गोपी उप पपू का लडगा पांगे इन तीनों ने मिलके मेरा भाई को चाकू मारे और मेरा भाई के कने सुने की चेन ती जो मैंने मेरी किस्तों पर यानि की जोलर से बनवाई दोत करेए पेशना ही तो इसका बड़े था तो मेंने गिफ्ट पर कर जाटर ला था वह चेन बोलि और उसके बाद में रुपे भी ठिल लिएक नेक्लियान इनका राद दिन का पौन देम में करतु हूं और तो गैन्जे वाले हैं और एक काम पौन याओ जो फिसकी पना में त हो में बेंटा है निग sincerely होग संबंद नगर साथ में रेते साथ नेटीजन न्यूज से सिटीर रिपोर्टर साजित खान की रिपोर्ट फिलहाल अभीकली बस इतना है लगातार ताजा तरीन खबरों के लिए आप देखते रहें देटीजन न्यूज